नमस्कार दोस्तों, मेरे palm reading channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज 33 वर्ष के पुरुष के पाम का एनालिसिस करेंगे, इनके सवालों का जवाब करेंगे। तो सर्वप्रथम इनके सवालों को सुनेंगे, फिर एक एक करके इनके सवालों का उत्तर करेंगे। उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। इनका क्वेश्चन इस प्रकार है, वर्तमान समय में ये विदेश में है, नौकरी कर रहे हैं, अच्छी नौकरी में है, आगे वैवाहिक जीवन हेतु, जिंदगी पर सफलता हेतु, धन कमाई हेतु, इनको इन सारे विषय पर जानना है। और हथेली पर क्या अच्छी खराब अवस्था बनी है इस विषय पर भी जानना है। क्या पॉजिटिविटी है, क्या नेगेटिविटी है। काफ़ी ज़्यादा रेखाओं का जाल लगता है, क्या ये जाल पॉजिटिव वे में इंडिकेट कर रहा है अथवा नेगेटिव वे में इंडिकेट कर रहा है, इस विषय पर भी इनको जानना है। और कुछ छोटे बड़े सवालात हैं इनके, जो कि मैं इनके वीडियो जब मैं दूंगा, जब इनके हथेली का अध्ययन करूंगा तो इस पर डिस्कशन करूंगा और बताऊंगा। तो सबसे पहले चीज़ मैं पॉजिटिव चीज़ पर विचार करना चाहूंगा, फिर नेगेटिविटी पर विचार करूंगा, तीसरे आपके प्रश्नों को सुनूंगा, चौथे आपके हथेली का विश्लेषण करूंगा। अगर मैं पॉजिटिव चीज़ की बात कर लूं तो बेहद शानदार एवं जानदार हथेली है इनकी, और यहां पर ऐसी ऐसी पॉजिटिविटी अवस्थित है जो आपको धनवान बना सकती है, जो आपको देखते देखते धनवान बना सकती है, अपने समाज में प्रतिष्ठा दे सकती है, मान सम्मान को लेके ये बहुत ही अच्छे योग होते हैं, स्पेशली धन कमाई को लेके। ये पहले गवर्नमेंट जॉब में थे, फिर वहां से स्विच करके ये विदेश गए, वो बड़े अच्छे पद पर है आज के समय में भी। तो आइए हम एक एक करके इनके पॉजिटिविटी को देखते हैं और क्या पॉजिटिविटी है, कैसे है, क्या साइंटिफिक ये सही अथवा गलत है, इस विषय पर भी विचार करते हैं। तो पॉजिटिविटी में ना सबसे पहले तो कॉमन रेखाओं पर विचार करना चाहिए। कॉमन रेखाओं में, मुख्य रेखाओं में सबसे अच्छी रेखा होती है लाइफ लाइन, जिसको हम कहते हैं जीवन रेखा। तो ये कंप्लीटली हो गई ये जीवन रेखा। अब इस पर क्या चीज हो सकता है, इस पर एक तो ट्रायंगल हो सकता है, दूसरा प्रोग्रेस लाइन हो सकता है और तीसरा राहु रेखा हो सकता है, जो नेगेटिव है। और जो आगे दोनों मैंने बताया, ट्रायंगल और प्रोग्रेस लाइन, ये पॉजिटिविटी है। तो इस जीवन रेखा पर बचपन से ही कुछ प्रगति की अवस्था अवस्थित है और कम राहु रेखा, ये सब होता है राहु लाइन, जो कि इनके हाथ पर बहुत कम है। तो ये सारी प्रगति की रेखा, जिसको हम पॉजिटिव रेखा के रूप से देखते हैं और समझते हैं, ये इनके हाथ पर अवस्थित है। और एक त्रिभुज भी जीवन के लास्ट में अवस्थित है, जिसका एक अहम मतलब होता है, जो मैं आगे बताऊंगा। तो ये इनकी लाइफ लाइन की पॉजिटिविटी थी। बेशक आप चिंतित ना हो, अभी मैं जब आपके हथेली का जनरल अध्ययन करूंगा जो तो फिर सारी ही रेखाओं के अर्थ को समझाऊंगा। जितनी सूक्ष्म रेखाएं आपके हथेली पर अवस्थित है उस विषय पर भी विचार करूंगा और गहराई पूर्वक बातों को समझाऊंगा, जिससे आपके कोई भी डाउट्स आपके मन में नहीं रहेंगे। इसके उपरांत क्या पॉजिटिविटी है, ये एक भाग्य रेखा यहां से गई, फिर एक और भाग्य रेखा सीधी करके चली और यहां से भी भाग्य रेखा के ब्रांच है, तो भाग्य रेखा भी अद्वितीय है।
अद्वैत भाग्य रेखा मतलब बहुत शानदार भाग्य रेखा, एक क्रॉस जैसी आकृति है, लेकिन इसको पूरा मिस्टीरियस क्रॉस मैं नहीं मानूँगा, क्योंकि जब भी मिस्टीरियस क्रॉस बनता है तो ऐसे बनता है, बीच से डिवाइड होता है। ये एक ट्रायंगल यहाँ पर देख लो, ये एक बड़ा ट्रायंगल देख लो, दो दो ट्रायंगल इनके हाथ पर अवस्थित है, तो दो ट्रायंगल मैं कह सकता हूँ छोटा बड़ा के रूप में। अगर ये एकदम बैलेंस्ड होता तो ये बैलेंस्ड ट्रायंगल था, ये फिर मिस्टीरियस क्रॉस हो जाता, लेकिन एक छोटा है एक बड़ा है, तो इसको प्रॉपरली क्रॉस के रूप से हम संबोधित नहीं करेंगे, उचित भी नहीं रहेगा। इसके उपरांत एक बहुत ज़बरदस्त सूर्य रेखा, मल्टी टैलेंटेड लोगों के हाथ पर एक से ज़्यादा सूर्य रेखा होती है, इस बात को ध्यान रखना। और यहाँ भी एक ट्रायंगल जैसी आकृति अवस्थित है, ये भी एक ट्रायंगल जैसी आकृति है, यहाँ देख लो। और, और भी कुछ चीज़ें हैं, पैतृक संपत्ति का साथ होना। इसके उपरांत कुछ बुद्ध रेखा इनके हथेली पर अवस्थित है, ये भी बुद्ध रेखा के ब्रांचेस है जो कि बेहद कमाल है। विदेशी धरती से धनलाभ की अवस्थाएँ, जो चंद्रमा पर खड़ी रेखा होती है, ऐसे में जातक यात्राएँ करती हैं, घर से दूर की यात्राएँ होती हैं, विदेशी धरती से धनलाभ होता है, पैसे रख नहीं पाते, बहुत ज़्यादा पैसे आते हैं। तो इतनी पॉजिटिविटी इनके हाथ पर थी। इसके अलावा भी बहुत प्रकार की पॉजिटिविटी है, जैसे देखो यहाँ पर एक स्क्वायर जैसी आकृति है, मतलब बत्तीसवें साल तक जिंदगी में सेटलमेंट को ये बताता है। बत्तीसवें साल तक जिंदगी जातकों की सेट हो जाती है, पूर्णतः सेट हो जाती है। तो स्क्वायर, स्क्वायर बृहस्पति का था, और भी चीज़ें हैं बृहस्पति पर जो मैं आगे बताना चाहूँगा। ये मुख्य पॉजिटिविटी इनके हाथ पर अवस्थित थी। इसके संदर्भ में इसको मद्देनज़र जातक जिंदगी पर बहुत ज़्यादा पैसा कमाते हैं, एक्सट्रीम पैसा कमाते हैं, पैसा रख नहीं पाते। इसका दूसरा भी रीज़न है, दूसरा भी कारण है, केवल रेखाएं ही इनकी अच्छी नहीं हैं, इनके हाथ का बनावट अच्छा है, कलर अच्छा है, गद्देदार अवस्था है, जो राज्यों कारक अवस्थाओं को बताती है और समझाती है। जातक की ज़िंदगी बड़ी कंफर्टेबिलिटी के साथ बीतती है, कंफर्टेबल लाइफ रहती है, लाइफ में किसी प्रकार की कोई तकलीफ नहीं होती है। शुक्र काफ़ी प्रबल है, दोनों मंगल हाईली डेवलप्ड कंडीशंस में है। आपका ये देख लो, सन और मरकरी आपकी अच्छी है, सैटर्न अच्छा, बृहस्पति ठीक ठाक है, मतलब मैक्सिमम प्लैनेट्स अच्छे हैं, गुलाबी हैं, गद्देदार अवस्थाएँ अवस्थित हैं। अब क्या चाहिए? जिंदगी पर कंफर्ट, जिंदगी पर ऐसो आराम, लाइफ में जब जिस चीज़ की आवश्यकता हो वो मिल जाना, इस सारे प्रकार की चीज़ों को इनकी हथेली बताती है और समझाती है। जहां पर से ये बेहद शानदार पॉजिटिविटी है, तो काफ़ी भाग्यशाली व्यक्ति हैं आप, बहुत भाग्यशाली लोगों के हाथ पर ऐसी चीज़ें देखने को मिलती है, तो आप बेशक बहुत भाग्यशाली हैं, बहुत भाग्यशाली है। तो ये पॉजिटिविटी थी। अभी देखो, सिर्फ पॉजिटिविटी लोगों के हाथ पर नहीं रह सकती, ये कहीं से संभव नहीं है। हाथ पर नेगेटिविटी भी रहती है। बस ये समझने की आवश्यकता है कि क्या पॉजिटिविटी का परसेंटेज ज़्यादा है या फिर नेगेटिविटी का ज़्यादा है। अगर नेगेटिव चीज़ों का परसेंटेज ज़्यादा होगा तो आपकी ज़िंदगी पर आकस्मिक परेशानियां आते रहेंगी, आपकी ज़िंदगी पर अनवांटेड परेशानियां आते रहेंगी। चूँकि आपके हाथ पर नेगेटिव संदर्भ में चीज़ें कम अवस्थित है, तो एक बहुत ज़्यादा खुशी की बात है कि आप कम नेगेटिव चीज़ों को झेलने वाले हैं, ज़िंदगी स्मूथली ही रहेगी। हाँ, इसी दरमियान इनका एक प्रश्न था, मैं इस प्रश्न का उत्तर करना चाहूंगा क्योंकि इससे ये संबंधित है। इन्होंने मुझे कहा, गुरुजी मुझे सफलता तो मिल जाती है, अव्वल लेवल की सफलता मिलती है, लेकिन बहुत मेहनत करता हूं। देखो इनका शब्द क्या था, बहुत मेहनत करता हूं तब जाके मुझे सफलता मिलती है, लेकिन लास्ट में मैं सबसे ऊपर रहता हूं। तो ठीक है, क्या प्रॉब्लम है? आपने 33 वर्ष की आयु तक विदेश जाने का सफर तय कर लिया और इसके पहले आपने सरकारी नौकरी ली, अच्छा कमाया, अच्छा नाम हुआ, टॉपर थे आप अपने क्लास के, जैसा इन्होंने मुझे बताया। तो ये कोई नॉर्मल सफलता नहीं है, ये बहुत कम आयु में आपको मिली है। बस आपको ऐसा लग रहा है कि आपने ज़्यादा मेहनत किया। मेरे समझ से कोई भी उच्च सफलता प्राप्त करने के लिए लोग को इतना ही मेहनत करना पड़ता है, क्योंकि कंपटीशंस बहुत ज़्यादा है ना। ऐसा थोड़ी है कि लाइन में केवल आप खड़े हैं, लाइन में आपके पीछे कतार होगा, लंबी कतार होगी, याद रखना मेरी बात। तो आपको सफलता मिली है, बस अगर आपको सफलता नहीं मिलती ना, फिर जाके आपका ये जो सोचना था ये जायज़ था। बस आप ईश्वर को शुक्रिया कहिए और at the end of the day आपके हाथ में सफलता रहती है, इससे बड़ी बात कुछ नहीं होती। हम दिन भर मेहनत करते हैं, अगर हमारे पास हमारा मेहनत का रिटर्न मिल जाए हमें शाम में तो हम बहुत खुश होते हैं। ऐसा बिल्कुल नहीं कहते मैंने बहुत मेहनत किया लेकिन मुझे मिला नहीं, या फिर मैंने बहुत मेहनत किया करने के बाद मुझे मिला। सभी मेहनत करते हैं, केवल आप नहीं करते। तो इसमें कोई बहुत बड़ा इशू नहीं है मेरे समझ से। हाँ, ऐसे बहुत से लोगों के मन में ऐसा हो जाता है, तो इस प्रकार की चीज़ों को मन से निकाल दीजिए। हाँ, अगर आपको सफलता नहीं मिलती तो एक वरीड वाली अवस्था आती है, लेकिन अगर आपको मिल रही है, कहते हैं देर आते हैं दुरुस्त आते हैं, वही वाली बात है, तो कोई टेंशन नहीं है, ये कोई दिक्कत नहीं है। ऐसे ही सबके ज़िंदगी पर होता है। जितने सफल व्यक्ति से आप बात करेंगे ना, तो ईजी गोइंग ज़िंदगी किसी की नहीं रही है। कुछ भूखे रहे हैं, कुछ पैसे के लिए तरसे हैं, कुछ रिसोर्सेज के लिए तरसे हैं, फिर जाके वो कहीं ना कहीं सफल हुए। तो उन्होंने भी बहुत मेहनत किया है, लेकिन उनके भाग्य में सफलता था तो वो सफल हो गए। वैसे ही आपके भाग्य में सफलता है तो आप सफल हो रहे हैं और आगे भी सफल होते रहेंगे, इस बात की गारंटी है। चलो जी, चीज़ देख लिया। ये इनके प्रश्न थे जो कि एक होता है ना कि मन में कुछ बातें बैठ जाती है तो लोग प्रश्न करते हैं। तो कोई नहीं, हमारा कार्य है, मैं गुरु हूँ, हमारा कार्य है उस चीज़ को आपके मन से निकालना और एक अच्छा सही डायरेक्शन में चीज़ों को देना जिससे आप खुश रहो और ज़िंदगी पर आगे बढ़ते रहो। अब देखो क्या है ना, जुपिटर, ये जुपिटर यहाँ से दबाव है, तो ये किस बात का परिचय कराता है? ये जातक की ज़िंदगी में ना थोड़ा स्ट्रगल को दर्शाता है। स्ट्रगल तो होता ही है लाइफ में, सभी के स्ट्रगल रहता है, तो स्ट्रगल को ज़्यादा दिमाग पर नहीं लगाना है। तो यहाँ पर से दूसरी भी प्रॉब्लम को ये दर्शाता है, वैवाहिक जीवन में प्रॉब्लम्स। अगर शादी सही समय पर नहीं हो रही है तो कुछ समस्याएं हैं तभी शादी सही समय पर नहीं हो रही है। अगर समस्याएं नहीं रहती तो शादी समय पर हो जाती, समझना। तो इनकी शादी अभी तक नहीं हुई है तो जुपिटर में कुछ गड़बड़ी है। हालांकि इसका उपाय किया जाए तो शादी यथाशीघ्र हो जाएगा। अब उसका वजह कुछ भी हो सकता है। अब ये वेल सेटल्ड व्यक्ति हैं, अगर इनकी शादी नहीं हो रही है तो मतलब इनके अनुकूल, इनके मनोस्थिति अनुकूल कोई इनको मिल नहीं पा रही, इनके मनानुकूल कोई इनको मिल नहीं पा रही है, जिस कारणवश इनकी शादी नहीं हो रही। ऑफर्स बहुत है, अपॉर्चुनिटी बहुत है, लेकिन इनके हिसाब से इनको नहीं मिल रही। कहते हैं ना, जोड़ी ऊपर से बन के आती है और जिससे शादी होने रहेगी वो आपको पसंद आ जाएगी। अगर इस बीच में शादी नहीं हो पा रही है तो कुछ गड़बड़ी है, कुछ ग्रह दोष की प्रॉब्लम है जो आपको नहीं मिल पा रही है, मिलेगी क्यों नहीं। तो यहाँ पर से मैं इसका आपको रेमेडी दे दूंगा। जुपिटर थोड़ा वीक है आपका, जिसकी वजह से ये समस्याएं आप फेस कर रहे हैं। बस इसका उपाय कर लो, इसके लिए रेमेडी कर लो, मैं आपको बता दूंगा प्रोसेस। आपकी शादी की ज़िंदगी बहुत ही जल्दी फलित हो जाएगी, कहीं ना कहीं आपकी वैवाहिक ज़िंदगी बहुत जल्दी शुरू हो जाएगी। आपके शादी को लेकर जो प्रॉब्लम्स चल रही थी वो बहुत जल्दी सॉर्ट आउट हो जाएगा, क्योंकि मुझे और कोई नेगेटिविटी नहीं दिख रही है, और कोई खास नेगेटिविटी नहीं है। विवाह रेखा सब भी इनके हाथ पर है ही। यहाँ पर से चूंकि इनकी हथेली बहुत साफ सुथरा हथेली है, बहुत विजिबल आपका लाइन इस हाथ पर नहीं दिखता है, तो यहाँ पर से एक लाइन दिख रही है मुझे, और जुपिटर गड़बड़ की वजह से समस्याएं हैं। बाकी वैवाहिक जीवन के बाद आपका, सॉरी, वैवाहिक जीवन शुरू होने के बाद की ज़िंदगी अच्छी है, चूंकि शुक्र और आपका चंद्रमा दोनों ही अच्छे कंडीशन में है। जब दोनों अच्छे कंडीशंस में हो तो वैवाहिक जीवन जो होता है ऐसे लोगों का बहुत सुख में बीतता है, बहुत ही अच्छा बीतता है। तो लेकिन हाँ, शादी से पहले ही थोड़ा कुंडली मिलान करके चीज़ों को गहराई पूर्वक समझ के सम, सम, समझा के अपने आप को या अपने माता पिता को, उसके बाद ही शादी करना उचित रहता है। सबका सलाह से, सबकी रजामंदी से शादी करना उचित रहता है। तो इसलिए इस बात का ध्यान रखें आप। चूंकि आंशिक रूप से लव मैरिज के योग बन रहे हैं तो इस लव मैरिज बेशक करें आप, लव विद अरेंज भी आप कर सकते हैं, लेकिन ध्यान रखना है कि अपने घर की रजामंदी से। मैं ये नहीं बोलूँगा कि आपका डेफिनेटली होगा, लेकिन चांसेस बन रहे हैं, तो मैंने बस आपको अवेयर कर दिया। कुंडली मिला के ही शादी करना आपके लिए उचित रहेगा। तो ये इनकी नेगेटिविटी। दूसरी एक डिस्टर्ब शुक्र वाली थी तो हल्की फुल्की मूड स्विंग के प्रॉब्लम्स को इंडिकेट करती है। तो यहाँ पर से बत्तीसवें साढ़े की आयु तक मैक्सिमम थर्टी टू ईयर्स की एज तक मूड स्विंग के प्रॉब्लम्स रहती है, इसके बाद विशेष करके नहीं रहता है। तो यहाँ पर से ये इनकी नेगेटिविटी और पॉजिटिविटी हो गई। अब प्रश्न थे इनके आगे की ज़िंदगी कैसी रहेगी, क्या ग्रोथ ये कर पाएंगे? तो बेशक करेंगे, बहुत पैसा कमाएंगे, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। अभी इनके जीवन रेखा से ना इनके आने वाले ज़िंदगी को मैं कवर किए देता हूँ। तो देखो, बचपन से ही काफ़ी एम्बिशियस रहे हैं आप, ये सब आपके प्रगति की रेखा थी। तो बचपन में लेकिन कुछ स्ट्रगल के योग भी आपके हाथ पर थे। इनिशियल स्टेज में चौदह पंद्रह साल, मैक्सिमम सिक्सटीन ईयर्स तक आपको स्ट्रगल रहा है लाइफ में। सिक्सटीन ईयर्स के बाद थोड़ी इंडिपेंडेंट आप हुए हैं और लगभग एटीन ईयर्स के बाद से हाईली इंडिपेंडेंट हो चुके हैं। ट्वेंटी ईयर्स के आसपास से कोई कार्य शुरू होने के योग थे। ये प्रोग्रेस लाइन ट्वेंटी वन ईयर्स के आसपास थी, ये ट्वेंटी थ्री में, ट्वेंटी फाइव में, तो मतलब ट्वेंटी वन से लेकर ट्वेंटी फाइव के बीच में इंडिपेंडेंसी आ गई आपकी बहुत ज़्यादा। ट्वेंटी सिक्स में एक नॉर्मल प्रॉब्लम्स, ट्वेंटी सेवन में एक तरक्की, फिर लगभग एक ट्वेंटी एट में तरक्की, फिर एक बड़ी तरक्की, ये मान के चलो ये आपका बत्तीस में साढ़ा थर्टी टू ईयर्स की इस एज में एक बहुत बड़ी तरक्की।
थर्टी फोर में भी एक तरक्की का योग मुझे दिख रहे हैं, थर्टी थर्टी सेवन में दिख रहे हैं मुझे, उसका जीवन रेखा स्मूथ है, फिर लगभग एक फोर्टी फाइव ईयर्स के आसपास है, फिर एक आपके लगभग फिफ्टी फिफ्टी फाइव, फिर यहाँ पर से देख लो एक सिक्सटी ईयर्स के आसपास है, एक बड़ा ट्रायंगल फिफ्टी फाइव से लेके सेवेंटी ईयर्स के आसपास है। सेवेंटी ईयर्स के बाद भी लाइफ लाइन बहुत बड़ी है, कुछ ट्रायंगल्स के साथ है। तो आयु को लेके विशेषतम दिक्कत के योग को तो ये नहीं बता रहा है, चूंकि राहु रेखा हथेली पर कम है, कम अमाउंट में है, तो ये भी एक बहुत बड़ी पॉजिटिविटी होती है कि किसी व्यक्ति के हाथ पर अगर राहु रेखा ना हो या फिर बहुत कम हो, कम विजिबल हो, तो जातक की जिंदगी पर ऑब्स्टेकल कम रहते हैं। अब कुछ प्लैनेट्स की वजह से ऑब्स्टेकल आ जाए, कुछ ग्रह दोष की वजह से ऑब्स्टेकल आ जाए, तो वो एक अलग बात है। क्योंकि राहु रेखा कम है तो राहु रेखा के संदर्भ में ऑब्स्टेकल नहीं है। तो ये इनकी पूरी की पूरी लाइफ लाइन का प्रेडिक्शंस था। अभी इनके हथेली का हम जन अध्ययन करेंगे, चीज़ों को स्पष्ट रूप से क्लियर करेंगे। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है, देखें, सीखें, समझें। यहाँ पर से आ गया ये स्क्वायर स्पा, मध्यम एज का सफलता को पाते हैं, लगभग लगभग प्लैनेट्स में स्ट्रेंथ है, एकदम गद्देदार अवस्था है। राजयोग कारक हथेली है, कंफर्टेबल लाइफ रहती है, लाइफ में कंफर्टेबिलिटी में कोई समस्या नहीं है। गुलाबी हथेली धन को अट्रैक्ट करती है, जब भी धन की आवश्यकता हो जिंदगी पर धन जरूर से आ जाता है। पैसे को लेकर विशेषतम दिक्कत के योग को ये नहीं बता रहा है। एक जबरदस्त थंब है, थोड़ा लचीला नेचर है आपका, घुलने मिलने वाला नेचर है आपका, आप लोगों से अच्छा संबंध बना के रखते हैं, लोगों के प्रति अच्छी भावना आप रखते हैं, लोगों का सम्मान आप करते हैं और मिलनसार स्वभाव के हैं। युवा आकृति है, जब भी सपोर्ट की आवश्यकता पड़ेगी मिल जाएगी। डिजायर्स के बड़े अच्छे लाइन से व्यक्ति काफ़ी महत्वाकांक्षी है और ये सब महत्वाकांक्षी रेखाओं की स्थिति आपके हाथ पर। एक ज़बरदस्त थंब है तो एक ज़बरदस्त व्यक्तित्व का परिचय कराता है। ऐसे जातकों का ना शानदार व्यक्तित्व होता है, मतलब झुकने वाली पर्सनैलिटी नहीं होती है। ईमानदार प्रवृत्ति के, अपने प्रोफेशन को लेकर भी ईमानदार है, अपने पारिवारिक ज़िंदगी को लेकर भी ईमानदार है आप, और खुद भी बहुत ईमानदार व्यक्ति हैं। समझदारी के लोग काफ़ी अच्छी व्यक्ति, बहुत समझदार प्रवृत्ति के, समझदारी पूर्वक चलते हैं, समझदारी पूर्वक आगे बढ़ने का ये प्रयास करते हैं। फिंगर पर खड़ी रेखा है तो ये इंडिकेट कर रही है ऐसे व्यक्ति दिल के भी बड़े अच्छे हैं, दिल में किसी के लिए कोई किंतु परंतु नहीं, हमेशा लोगों के विषय में आप अच्छा सोचते हैं। यहाँ पर से दबाव है तो ये इंडिकेट कर रही है ऐसे व्यक्ति थोड़े खर्चीले प्रवृत्ति के होते हैं, बस अपने ऊपर खर्च करते हैं। ये छोटी ये बड़ी इंसान काफ़ी हिम्मत अटेंड करी, अच्छी धार्मिक आस्था। सैटर्न फिंगर आपके मेहनत को बताता है, सूर्य फिंगर हिम्मत को इंडिकेट कर रहा है और गुणी व्यक्ति हैं आप। सूर्य और सैटर्न फिंगर के अटैचमेंट जब भी होती है तो ऐसे व्यक्ति बहुत गुणी होते हैं। और बुध फिंगर लंबा है तो कम्युनिकेशन स्किल वाइज भी बहुत प्रबल, वाकपटुता बड़ी अच्छी होती है, चीज़ों को गहराई पूर्वक समझाने की बड़ी अच्छी कैपेबिलिटी होती है, बड़ी अच्छी क्षमता होती है आपके अंदर। इसके उपरांत यहाँ पर से दबाव है तो स्ट्रगल को लेकर चीज़ों को बता रहा था और ये जो लाइन्स है ना ये परोपकारी रेखा है। ऐसे व्यक्ति अपने परिवार का खासा सम्मान करते हैं, जो इनसे जुड़े रहते हैं, जो इनके दिल के करीब होते हैं। तो पहले आपके दिल के करीब आपके परिवार वाले होते हैं, फिर दोस्त होते हैं। तो इनका परिवार का सम्मान करना बहुत ये लोग जानते हैं। यहाँ पर से दो चीज़ें, कभी कंफ्यूज मत होना, ये एक रेखा अगर यहाँ पर आके मिल रही है ये वाली ऐसे करके, तो ये रिंग ऑफ सोलेमन होगी। अगर बीच में आधी रह रही है तो ये रिंग ऑफ सोलेमन नहीं होगी। और यहाँ पर से देख लो एक बढ़िया स्क्वायर है तो बत्तीस से लेकर छत्तीस में के बीच में जिंदगी सेटल्ड होने की स्थिति को ये बता रहा है, डेफिनेटली आपका सेटल्ड हो जाएगा।
मस्तिष्क रेखा बड़ी शानदार है, दिमाग के बहुत तेज है, कुछ ट्राइंगल्स है तो नेगेटिविटी को दूर कर रही है। हृदय रेखा भी काफ़ी अच्छी है, थोड़े बहुत भावुक हैं आप। आगे की भी हृदय रेखा बहुत शानदार है, ये देख लो आपके दो दो लाइन है तो विष्णु योग का फॉर्मेशन रूटीन को फॉलो करने वाले हैं। अगर किसी को ये टाइम देते हैं तो उस टाइम को कार्य को संपन्न करके दिखाते हैं उस टाइम पे। और ये एक ट्रायंगल यहाँ भी दिख रहा है मुझे, यहाँ से एक नेगेटिविटी दूर कर रही थी, यहाँ भी एक ट्रायंगल है, दो दो ट्रायंगल है। छत्तीस वर्ष के बाद मेजर बदलाव आने वाला है, छत्तीस वर्ष के बाद मल्टीपल प्रॉपर्टी का सुख होने वाला है, प्रॉपर्टी जिंदगी पर जरूर आएगा। ये भी भाग्य रेखा के ब्रांच है जो कि जिंदगी का लास्ट तक है, तो पूरी पूरी खतरनाक भाग्य रेखा आपकी है तली पर। ये विदेशी धरती से धनलाभ के योग है जो आपको हो ही रहा है, तो भाग्य रेखा भी शानदार है। यहाँ से दबाव है तो व्यक्ति मेहनती है, आपका लाइन ऑफ एजुकेशन बहुत बढ़िया है, तो जातक बहुत समझदार प्रवृत्ति के हैं। सूर्य रेखा बड़ी कमाल है, एक आपका पूर्ण पुण्य रेखा आपके हाथ पर है, कुछ ट्रायंगल्स हैं, एक से ज़्यादा ट्रायंगल्स आपके हथेली पर है। नॉर्मल डिस्टर्ब शुक्र रहती है, मूड स्विंग के प्रॉब्लम्स को बताती है। पैतृक संपत्ति का अच्छा साथ, सूर्य रेखा एक से ज़्यादा होगी तो व्यक्ति टैलेंटेड होंगे, मल्टी टैलेंटेड होते हैं। सन मरकरी अच्छी बुद्धि विवेक से कार्य करता है, स्ट्रांग लाइन्स है, तो इंसान दिमाग के भी बहुत तेज है, इनको पैसा कमाने आता है, बुद्धि विवेक से कार्य करने आता है और बहुत समझदार प्रवृत्ति के हैं। दोनों मंगल बहुत ज़बरदस्त है, तो हाईली एनर्जेटिक है आप। एनर्जी में किसी प्रकार का संदेह नहीं, पराक्रम में किसी प्रकार का संदेह नहीं, डेडिकेशन में किसी प्रकार का संदेह नहीं। किसी भी कार्य को लेते हैं तो बहुत गहराई पूर्वक करते हैं, बहुत पराक्रम से करते हैं। और मंगल अच्छा है तो दीर्घायु होते हैं, जल्दी स्वास्थ्य की समस्या नहीं होती है। हाँ, कोई लापरवाही कर दी जाए तो वो एक अलग बात है, क्योंकि आपका दोनों मंगल बढ़िया है तो रियल एस्टेट के कार्य से भी धन लाभ और सफलता मिलता है। जबरदस्त चंद्रमा है, पैसे के फ्लो जिंदगी पर बनी रहेगी। ये सब यात्रा की लाइन है, विदेशी धरती से धन लाभ के योग है, वो तो आपको होना ही था। ये सब भी यात्रा के लाइन है। यहाँ देखो भाग्य रेखा आपकी लगभग अट्ठारह वर्ष की आयु के बाद सक्रिय थी और एक आपके चौबीस वर्ष के बाद एक और भाग्य रेखा, छत्तीसवें तक तो कमाल की भाग्य रेखा है, इसके बाद भी बेमिसाल भाग्य रेखा है। बुद्ध रेखा भी हथेली पर बनी हुई है तो पैसा भी आप कमाते हैं और बचाते दोनों हैं। एक money triangle जैसी स्थिति ये वाली दिख रही है मुझे, और यहाँ भी एक बड़ा वाला money triangle भी दिख रहा है। तो दो दो money triangle आपके हाथ पर अवस्थित है। मैं फिर क्लैरिटी के साथ दिखा दूँ, ये देख लो, ये एक वाला money triangle है, ये दूसरा वाला है, बहुत जबरदस्त। ये सब लाइन से विशेषतम यात्राओं को बताती हैं। उसके उपरांत जबरदस्त आपकी जीवन रेखा है, कमाल की जीवन रेखा है, मंगल रेखा भी बेमिसाल है। लग्जरी के प्रॉपर सुख के लाइन्स है, वो तो होना ही है। हाँ, थोड़ा स्ट्रेस रहता है शुरुआती दौर में, पारिवारिक और मानसिक स्ट्रेस, लेकिन वैसे जनरली साफ सुथरा ही शुक्र है। शादी के बाद भाग्योदय होती है, देर आएंगी दुरुस्त आएंगी। पत्नी बहुत भाग्यशाली होती है, उनके भाग्य से आप बहुत राइज करते हैं। इसके उपरांत आपकी ये सब लाइन से थोड़े इरिटेशंस के लाइन इंसान थोड़ा सोचते हैं, माइंड में बहुत प्रकार की चीज़ें चलती रहेंगे। चूंकि मंगल प्रबलतम अवस्था में है तो बस चीज़ें ही माइंड में चलेंगे, उसको ये दिल पे नहीं लगाएंगे, बस सोच के छोड़ देंगे, अपना कंक्लूजन निकाल लेंगे। और आपके स्क्वायर से मौजूद जो कि प्रॉपर्टी के सुख को बताता है, मंगल बढ़िया है तो पराक्रमी है, किसी भी कार्य में हाथ डालेंगे तो बस उसको मुकाम तक ले जाएंगे, पूरा करेंगे। ये आपका स्ट्रेंथ है, ये आपका गुण है, इसी के एवज में आप जिंदगी पर आगे भी बढ़ते हैं। तो ये था इनका तली का पूर्णतः विश्लेषण। अगर आपको हमारे ये वीडियो पसंद आए, लाइक कर दे, कमेंट कर दे, शेयर कर दे, सब्सक्राइब कर दे। अगर व्यक्तिगत रूप से मेरे साथ हस्तरेखा दिखा के सही जानकारी पाना चाहते हैं, हमारा WhatsApp नंबर डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लेके आप संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।